पाकिस्तान दो दिन नहीं समखल पाया नमर वन वन डे टीम का ताज भारत समय ये टीम फिर से निकली आगे जी हाँ दोस्तों क्या है पूरी खबर बताएंगे सब कुछ आपको इस वीडियो में इससे बने यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें पांच मई को बापर आजन की अगुवाई वाली पाकिस्तान की टीम ने ICC One Day रैंकिंग में पहला पाईदान हासिल किया था पाकिस्तान किर्केट के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ था जब टीम One Day फॉर्मेट में नमर वन बनी हूँ मगर इस ताज को वह दो दिन भी नहीं समभाल पाई जीहां नीजुलैन के खिलाब रविवार रात आखरी मुकाबले में हार जहरने के बाद बाबर आजम की टीम से नमर वन का ताज छिन गया पाकिस्तान पहले से सिधे तिसरे पर खिसे गई है और ऑस्टेरलिया ने फिर से बाजी मार ली है ऑस्टेरलिया ने 113 रेटिंग के साथ ICC One Day रेंकिंग में पहला पाईदान हासिल कर लिया है वही इतने ही रेटिंग के साथ भारत दूसरे पाईदान पर है भारत और ऑस्टेरलिया की रेटिंग में बस पॉइंट का फर्थ वहीं बात पाकिस्तान की करें तो ने जूलेंड के खिलाब पांचवे वन डे में 47 रनों से सिकस्त जहलने के बाद उनके टीम की रेटिंग 112 हो गई है और अब वह तिसरे पाईदान पर पहुँच गई है वही ने जूलेंड 108 रेटिंग के साथ टॉप 5 पर मोजूद है तो दोस्तों किर्केट के मेदान से जुड़ी एसे जी और खबर पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें